Good morning all of you विद्यार्थियों। आज हम BHU 2015 का यू जो पेपर था, एंट्रेंस एग्ज़ाम था, उसमें जो एग्रीकल्चर का पोर्शन था उसके विषय में आज डिस्कस करेंगे। कल हमने जो है 2014 का पेपर डिस्कस किया था। तो देखिए कल आपका एग्ज़ाम भी है, तो इस परिप्रेक्ष्य में आप देखिए इस प्रश्न पत्र में किस तरीके के प्रश्न आए थे विद्यार्थियों। अभी जो 2015 के बाद हमने पेपरों की BHU की एनालिसिस की है, तो उसमें हमें ये लगा है कि इसमें कुछ सामान्य जानकारी भी अब पेपरों में पूछी जाने लगी है। जो पुरानी जानकारी के साथ साथ जो ट्रेडिशनल एग्रीकल्चर पूछी जाती थी पहले परीक्षाओं में, उसके बाद अब जो नए पेपर BHU के आ रहे हैं उन्होंने थोड़ा जनरल एग्रीकल्चर पूछी जा रही है, जो सामान्य जानकारियाँ और उससे रिलेटेड हैं। और पहले जो ट्रेडिशनल साइंटिफिक एग्रीकल्चर ज़्यादा पूछी जाती थी 2015 से पहले, और 2015 के बाद जो है आपको सामान्य जानकारी जैसे कौन सी योजना कहाँ पर चली या किस क्षेत्र को किस में रिलेटेड किया गया, कोई स्कीम वगैरह, इस टाइप से क्वेश्चन भी आपसे पूछे जाने लगे हैं 2015 के बाद। तो आइए देखते हैं इस परीक्षा का पहला प्रश्न कौन सा था हमारा BHU में। तो जो पहला प्रश्न था इस परीक्षा का, उसमें लिखा है which one of the following fertilizers is organic in nature. निम्नलिखित में से कौन सा उर्वरक जो है वो ऑर्गेनिक नेचर का है। तो ऑर्गेनिक नेचर का इनमें से उर्वरक कौन सा होगा, आइए हमारे पास देखते हैं ऑप्शन कौन कौन से हैं। Single super phosphate, diammonium phosphate, urea और अमोनियम क्लोराइड। तो विद्यार्थियों इसमें ऑर्गेनिक नेचर का जो फर्टिलाइजर है वो हमारे पास है यूरिया, ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा, यूरिया। नेक्स्ट प्रश्न है, अगला प्रश्न है deficiency symptom of sulphur first appears on. यहाँ पर पूछा गया है जो सल्फर एलिमेंट है, प्लांट न्यूट्रिएंट्स है, उसका फर्स्ट अपीयरेंस हमें कहाँ पर दिखाई देता है। दिखाई तो दो तरीके की पत्तियों पे विद्यार्थियों देता है। एक तो सबसे पहले जो हमें दिखाई देता है वो यंग लीव्स पे दिखाई देता है और उसके बाद ओल्ड लीफ से भी इसके सिम्टम्स हमें दिखाई देते हैं। तो पहले किस पे दिखाई देता है, पहले हमको यंग लीफ पे दिखाई देगा और बाद में ओल्ड लीफ पर दिखाई देगा। दिखाई दोनों प्रकार की ही लीव्स पर देगा। तो हमारा ऑप्शन देखते हैं इसमें कौन सा सही होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर वन ही सही हो जाएगा, यंगर लीव्स। तो पहले जो सल्फर का सिम्टम दिखाई देता है वो दिखाई देता है हमारा यंग लीफ पर, और बाद का जो सिम्टम है वो दिखाई देता है हमारा ओल्ड लीफ पर।
तो ये प्रश्न आपका सेकंड था, तो यंगर लीव्स इसमें ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अगला प्रश्न है select the crop having deep root system, यानी कि निम्नलिखित में से हमें क्रॉपें सिलेक्ट करनी पड़ेंगी जो कि डीप रूट सिस्टम की क्रॉपें हैं। तो आइए, डीप रूट सिस्टम का मतलब जिनकी जड़ें गहराई तक टॉप रूट सिस्टम जिनमें होता है अंदर तक जाती हैं। तो आइए देखते हैं, हमारे पास ऑप्शन है राइस, बिल्कुल गलत है, ये तो एडवेंटिशियस रूट सिस्टम की है क्रॉप। शुगर कैन भी एडवेंटिशियस है, ऑनियन भी नहीं है, और इसमें जो है ग्राउंडनट टॉप रूट की है, टमाटो भी है, टोबाक जो तंबाकू है वो भी है, और पपाया भी है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा, जो टॉप रूट की है या डीप रूट की है वो थर्ड ऑप्शन सही हो जाएगा इसका सीक्वेंस। अगला प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है pH value of the saline alkali soil will be. तो विद्यार्थियों सैलाइन एल्कली सॉइल जो होती है उसकी पीएच रेंज जो होती है वो एबव 8.5 या बिलो 9.5। सेल, सैलाइन और एल्कली जो सॉइल होती है उसकी पीएच वैल्यू जो होती है 8.5 से एबव, या हम लिख सकते हैं 9.5 से बिलो, तो ये होती है। तो हमारे ऑप्शन देखते हैं इसमें क्या क्या है, 8.5 above, below 8.5 is equal to 8.5 और इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा एबव 8.5, या फिर आपके पास ये भी लिखा हुआ हो सकता था कि बिलो 9.5, तो ऑप्शन नंबर थर्ड फर्स्ट सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, अगला प्रश्न जो है the most stable measure of central location is, यानी कि जो मोस्ट मीजर लोकेशन है सेंट्रल टेंडेंसी का वो है हमारा मीन। क्या है? मीन, यानी कि जो वो होता है माध्यिका, माध्य, समांतर माध्य। द मोस्ट स्टेबल यानी कि केंद्रीय प्रवृत्ति का सर्वोत्तम मापक है। तो ये विद्यार्थियों आपकी गणित का प्रश्न आ गया है, इंटरमीडिएट एग्रीकल्चर में जो गणित होती है उससे प्रश्न इसे एक डायरेक्ट लिख दिया गया है। तो सेंट्रल टेंडेंसी जो होती है, सेंट्रल लोकेशन होती है, उसका मापन जो होता है मीन होता है। आपका ऑप्शन है अर्थमेटिक मीन, मीडियन, मोड और हार्मोनिक मीन। तो हार्मोनिक मीन और अर्थमेटिक मीन में आपका अर्थमेटिक मीन हो जाएगा। The most stable measure of central location is arithmetic mean. Next प्रश्न है, यदि एक वर्ग अंतराल की न्यूनतम तथा अधिकतम सीमा क्रमशः 20 एवं 35 है तो वर्ग का मध्य बिंदु होगा। तो देख लीजिए आप, ये भी आपकी गणित का ही सामान्य सा प्रश्न है। तो इसके बीच का अंतर कितना हो गया विद्यार्थियों? पंद्रह। और पंद्रह में अगर हम दो का भाग कर देंगे तो कितना बचेगा? सेवन पॉइंट फाइव। तो इसमें या हम सेवन पॉइंट फाइव इससे घटा दें या इसमें सेवन पॉइंट फाइव जोड़ दें, जो भी होगा वही इसका जो है मध्य बिंदु हो जाएगा। मध्य बिंदु हो जाएगा तो आप बीस में सेवन पॉइंट फाइव अगर जोड़ेंगे, ट्वेंटी प्लस सेवन पॉइंट फाइव, तो ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव आ जाएगा। ट्वेंटी सेवन पॉइंट फाइव आपका option number second is clear. Next प्रश्न है, या आप इसको ऐसे भी कर सकते थे, अगर पैंतीस और बीस को अगर आप जोड़ेंगे और इसमें दो का भाग कर दीजिए तब भी आपका उतना ही आंसर आएगा जितना अभी हमने 27.5 बताया था। अगला प्रश्न है, which of the following is family of guava. तो गुआवा की फैमिली क्या है? तो गुआवा की जो फैमिली है वो मायटेशी है, आप लोगों ने पढ़ा होगा। मायटेशी फैमिली का गुआवा है, सिडियम गुआजावा इसका वैज्ञानिक नाम है। और ये जो है इसमें प्रोपोगेशन स्टूलिंग के द्वारा होता है। ये भी बहुत बार पूछा जाता है कि गुआवा में प्रोपोगेशन किसके द्वारा होता है, स्टूलिंग के द्वारा प्रोपोगेशन होता है। सिडियम गुआजावा वैज्ञानिक नाम है और इसकी फैमिली जो है वो मार्टेशी है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, मार्टेशी। नेक्स्ट प्रश्न है, which of the following vegetable is rich source of vitamin C. निम्नलिखित में से कौन सी सब्जी जो है वो विटामिन सी का सर्वश्रेष्ठ स्रोत है? तो आइए ऑप्शन हमारे पास हैं चिली, कॉलीफ्लावर, क्लस्टर बीन और ओकरा। तो इसमें से हाईएस्ट जो विटामिन सी होती है वो किसमें होती है? एस्कॉर्बिक एसिड होता है जो इसमें हाईएस्ट होता है। चिली में आपको पिछले पेपर में भी ये प्रश्न हम बता चुके थे। अगला प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न है, television broadcast started in India in the year. जो टेलीविज़न ब्रॉडकास्टिंग भारत में प्रारंभ हुई थी वो कब से हुई थी? तो टेलीविज़न ब्रॉडकास्टिंग 1957 से हुई थी। आपके पास अगर ऑप्शन 1957 कहीं पर है, हाँ थर्ड ऑप्शन है, टेलीविज़न ब्रॉडकास्टिंग 1957 से शुरू हुई थी। नेक्स्ट प्रश्न है, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम विद्यार्थियों CDP, CDP community development programme was started in, यानी कि सीडीपी कब स्टार्ट हुआ था? तो सीडीपी यानी कि पूरे कम्युनिटी मतलब समुदाय, पूरे समुदाय को विकसित करने के लिए पूरा जो समुदाय था, कम्युनिटी कम्युनिटी थी, उसके विकास के लिए एक प्रोग्राम चलाया गया था उन्नीस सौ बावन में, उसी को सीडीपी कहा गया। और ये कब स्टार्ट हुआ था? 1952 में। तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, उन्नीस सौ बावन। नेक्स्ट प्रश्न है, First agriculture university in India. तो आप सभी को पता होगा जो फर्स्ट एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी 1960 में खोली गई थी, वो खोली गई थी पंडित गोविंद बल्लभ पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय देहरादून में था। तब उत्तर प्रदेश जो था, जो उत्तराखंड आज है, वो उत्तर प्रदेश में मिला हुआ ही था और पंडित गोविंद बल्लभ पंत उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे, उन्हीं के नाम पर यह विश्वविद्यालय बनाया गया था। तो ऑप्शन नंबर हमारा सेकेंड सही हो जाएगा, पंतनगर। नेक्स्ट प्रश्न है, Wheat is a crop grown during. तो गेहूँ किस मौसम की फसल है ये तो सभी को पता होगा, रबी सीजन की है। तो ऑप्शन नंबर इसमें सेकंड सही हो जाएगा, रबी। अगला प्रश्न, Self pollination is a form of. देखिए विद्यार्थियों, सेल्फ पॉलिनेशन पूछ रहा है क्यों किया जाता है, तो विद्यार्थियों सेल्फ पॉलिनेशन जो किया जाएगा उसके लिए हमको इनब्रीडिंग बढ़ानी पड़ेगी। इनब्रीडिंग के लिए किया जाता है सेल्फ पॉलिनेशन, यानी कि सेल्फ पॉलिनेशन इसलिए किया जाता है कि एक जो प्रजाति हमारे पास है उसकी प्योरिटी मेंटेन बनी रहे, यानी कि उसमें होमोजेनिटी बनी रहे, हेट्रोजेनिटी ना उत्पन्न हो, यानी कि उसमें दूसरे किसी क्रॉप के जो है गुण ना आ सकें और जो उसका प्रमुख गुण है, बेसिक गुण है, वही बना रहे और वो ही इम्प्रूव होता रहे उसी में अंदर अंदर। तो इसी को कहते हैं सेल्फ पॉलिनेशन, इसीलिए कराया जाता है। अब ऑप्शन है हमारे पास इनब्रीडिंग, आउटब्रीडिंग, रैंडम मेटिंग और ऑल ऑफ these. तो आउटब्रीडिंग का तो कोई सवाल ही नहीं उठता है, रैंडम मेटिंग भी नहीं होगी, तो क्या होगी, इनब्रीडिंग के लिए सेल्फ पॉलिनेशन कराया जाता है। अगला प्रश्न है, Basic chromosome number X of wheat is. तो देखिए वीट में जो विद्यार्थियों हेक्साप्लाइडी होता है ना, वीट, वीट क्या है, हेक्साप्लाइडी है, हेक्साप्लाइडी। तो हेक्साप्लाइडी होने के नाते क्या हो गया, क्रोमोसोम नंबर होते हैं वीट में two N is equal to four two forty two और हेक्साप्लाइडी है, तो अगर हम छह से इसका भाग देंगे तो क्या आएगा, सात। तो basic chromosome number X is equal to क्या आ जाएगा, सेवन। तो ये जो है आ गया आपका ऑप्शन नंबर थर्ड सही हो जाएगा, सेवन। नेक्स्ट प्रश्न है, अगला प्रश्न है, father of Indian green revolution is, यानी कि जो भारतीय हरित क्रांति के पिता हैं वो कौन हैं? तो भारतीय हरित क्रांति के पिता विद्यार्थियों सभी को पता होगा, एक महान वैज्ञानिक डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन। कौन है? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन हैं। और इन्हीं को फादर ऑफ एवरग्रीन जो टर्म दिया था एवरग्रीन रिवोल्यूशन, वो भी इन्होंने ही दिया था। और Indian father of green revolution doctor M S Swaminathan है। तो ऑप्शन नंबर आपका थर्ड सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स इज, तो इकोनॉमिक्स के पिता कौन है? तो विद्यार्थियों फादर जो इकोनॉमिक्स के हैं वो हैं कौन? Adam Smith. एडम स्मिथ, इन्होंने इकोनॉमिक्स के ऊपर काफ़ी बुक्स लिखी हैं और आपकी जो अर्थशास्त्र इंटर की किताब है उसमें सभी जो इकोनॉमिस्ट हैं, जो मेन मेन हैं, मार्शल हैं, पीगू हैं, रॉबिन्सन हैं, एडम स्मिथ हैं, इन सभी की डेफिनेशंस लिखी हुई हैं। उनको आप एक, एक बार ज़रूर रिवाइज करके जाइएगा। हो सकता है किसी की डेफिनेशन ऊपर लाइन में लिख दी जाए और नीचे इकोनॉमिस्ट के नाम लिख दिए जाए कि ये डेफिनेशन किसने दी थी, तो इतना मोटा मोटा आपको पता होना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर आपका सही हो जाएगा थर्ड, एडम स्मिथ। नेक्स्ट प्रश्न है, which one of the following can be suitably grown as a mixed crop with wheat, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी फसल है जो गेहूं के साथ सुइटेबली ग्रोन है, सबसे अच्छी तरीके से गेहूं के साथ उगाई जा सकती है। तो विद्यार्थियों इस गेहूं के साथ सबसे अच्छा उगाने के लिए हम रखते हैं सरसों को। इसका रेशियो रहता है नाइन इज टू वन, नौ अनुपात एक का अनुपात रहता है गेहूं और सरसों का। तो ऑप्शन नंबर हमारा सही हो जाएगा चार, सरसों। अगला प्रश्न है, which of the following is not a cash crop, निम्नलिखित में से कौन सी एक नकदी फसल नहीं है? तो नकदी फसल आप लोग जानते ही हैं, ऐसी फसल जिसको उत्पादित करने के बाद लगभग हमें कैश प्राप्त हो जाए, ज़्यादा से ज़्यादा बेची जा सके, जिसको घर पे कम रखा जाता हो और यूजेबल ज़्यादा घर के कामों के लिए ना हो, यानी कि आप उसे डायरेक्ट इसका यूज़ ना कर सकते हो। तो ऑप्शन नंबर पहला है शुगर केन। देखिए आप शुगर केन को कितना यूज़ कर सकते हैं घर में, आप एक दो गन्ना खा सकते हैं। अब खंडसारी उद्योग जो मिठाई बनाने वाला काम है वो भी नहीं होता है ग्रामीण क्षेत्रों में, वो खंडसारी उद्योग करता है, अगर गन्ना लेता भी है तो मिठाई वही बनाता है जो देसी मिठाई होती है। और दूसरे नंबर पर कॉटन, कॉटन इंडस्ट्री है नहीं आपके पास, कॉटन आप कॉटन से, कपास से कॉटन बना नहीं पाएँगे, कॉटन के निकालने के बाद उसकी प्रोसेसिंग करने के बाद उसका कपड़ा कैसे बनाएँगे, तो ये भी आपको बेचना ही पड़ेगा, कैश हो गई। और ग्राउंड नट की भी प्रोसेसिंग आप कितनी करेंगे, घर पे अगर आप मूंगफली रख लें तो एक किलो दो किलो ही यूज़ कर पाएँगे, और जब इंडस्ट्री में जा जाएगी तो इसकी बहुत लार्ज स्केल पर प्रोसेसिंग होकर बहुत सारी नमकीनों में इसका यूज़ होता है, तो ये भी कैश क्रॉप हो गई, तुरंत बेच देता है किसान। वीट ही ऐसी एक क्रॉप है जिसको जो है यूजेबल में अत्यधिक ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ में लाता है, किसान स्टॉक भी कर लेता है और इसे अपने यूज़ के लिए भी अधिक रखता है, तो ये कैश क्रॉप के अंतर्गत नहीं आती है। नेक्स्ट प्रश्न है, which state of India is the largest rubber producer, यानी कि <clears throat> सबसे अधिक, सबसे बड़ा रबड़ का उत्पादक जो राज्य है इंडिया में वो कौन सा है? तो विद्यार्थियों केरल है। केरल हाईएस्ट रबड़ का प्रोड्यूसर है इंडिया में, तो कहाँ ऑप्शन नंबर आपका द्वितीय सही हो जाएगा, सेकंड वाला, केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, तो केरल हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लाफिंग गैस का रासायनिक नाम। तो विद्यार्थियों लाफिंग गैस यानी कि हंसाने वाली गैस कौन सी होती है? तो हंसाने वाली गैस होती है, हमारे पास ऑप्शन है hydrogen sulphide, nitrogen peroxide, nitrogen dioxide और नाइट्रस ऑक्साइड। तो जो लाफिंग गैस होती है वो होती है nitrous oxide. Option number third सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, lab to land programme was started by. देखिए ये प्रश्न अच्छा है, ये एक्सटेंशन के प्रश्न आ रहे हैं विद्यार्थियों इसमें निकलकर। Lab to land programme was started in, started by किसने शुरू किया था? तो विद्यार्थियों उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी नाइन में, उन्नीस सौ उन्यासी में एक प्रोग्राम भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली यानी कि ICAR ने शुरू किया था, उसको लैब टू लैंड प्रोग्राम कहते हैं। उसने कहा कि लैब में जो आप कर रहे हैं वो लैंड पर भी उसको जो भी आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं लैब पर, उसको लैंड में ले जाके उसका ट्रायल आप डिमॉन्स्ट्रेशन कीजिए। तो यही एक प्रोग्राम था लैब टू लैंड प्रोग्राम। तो ये किसने शुरू किया था? भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद नई दिल्ली में। तो इसका ऑप्शन नंबर आपका चार सही हो जाएगा, Indian Council of Agriculture Research ICAR। Next प्रश्न है, study of green aquatic thallophytes is known as. ये पिछले पेपर में भी प्रश्न था, 2013, चौदह में भी था कि ग्रीन इक्वेटिक थैलोफाइट्स को क्या कहते हैं। तो ग्रीन इक्वेटिक थैलोफाइट्स को कल हमने आपको बताया था फंगस होता है और फंगस का अध्ययन माइकोलॉजी में करते हैं। तो ऑप्शन नंबर आपका थर्ड सही हो जाएगा, माइकोलॉजी। नेक्स्ट प्रश्न है, सहकोशिकीय घटकों को अलग करने की प्रक्रिया कैसे पूरी की जाती है? आप जो वो है आपका इंग्लिश में इसका वर्जन लिखा हुआ है, sub cellular component are separated by means of. Option है क्रोमेटोग्राफी, ऑटो रेडियोग्राफी, इलेक्ट्रोफोरोसिस और difference and density gradient centrifugation. तो विद्यार्थियों, सहकोशिकीय घटकों को अलग करने की प्रक्रिया कैसे पूरी की जाती है? तो जो सहकोशिकीय घटक होते हैं विद्यार्थियों, इनको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के द्वारा अलग किया जाता है। एक मोटी सी चीज़ आप इसमें पकड़ लीजिए कि जो सहकोशिकीय होते हैं उनको अगर हमें सेपरेट करना है तो इनको हम सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के द्वारा सेपरेट करेंगे। तो ऑप्शन में आप देख लीजिए सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहीं पर हो तो ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा, differential and density gradient centrifugal. Next, occurrence of two or more type of leaves on same plant is known as. इसमें थोड़ा बॉटनी भी पूछ लिया आपसे, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन भी पूछ लिया, कुछ योजनाएं पूछ लिया, तो पेपर थोड़ा वाइड रेंज पर आ रहा है। आप देखिए, आपसे बिल्कुल साइंटिफिक एग्रीकल्चर ही नहीं पूछ रहा है, थोड़ा उसका लेवल कुछ ऐसा है कि आपको जर्नल सभी जानकारियाँ होनी चाहिए इसमें। तो <clears throat> प्रश्न है occurrence of two or more leaves, यानी कि एक या एक से अधिक leaves same plant is known as. तो occurrence of two or more type of leaves, यानी कि एक या एक से अधिक प्रकार की पत्तियां एक ही प्लांट पर पाई जाती हैं, ये पूछ रहा है। यानी कि एक या एक से अधिक प्रकार की पत्तियां। आपने कभी-कभी पौधा ऐसा भी देखा होगा जैसे आम या कोई ऑर्नामेंटल प्लांट है जिसमें एक पत्ती हरी है तो दूसरी पीली है, तीसरी लाल है, चौथी नीली है, इस प्रकार का पौधा है, एक ही प्लांट पर है, तो इसे क्या कहते हैं? तो हमारे पास आता है ऑप्शन डाई, डायोसी, डाइकोगेमी, मल्टीपिनेट और हेट्रोफाइली। तो विद्यार्थियों हिंदी में इसके ऑप्शन है पृथक लिंगी, भिन्न लैंगिक परिपक्वता, बहुपर्णीय और भिन्न पर्णीय। तो इसमें हो जाएगा मल्टीपिनेट और हेट्रोफाइली। तो इसका ऑप्शन नंबर चार सही हो जाएगा, हेट्रोफाइली, भिन्न पर्णीय, नहीं नहीं, ऑप्शन नंबर तीन सही होगा, मल्टीपिनेट होगा। ये जो है हेट्रोफाइली नहीं होगा, मल्टीपिनेट होगा। अगर एक पौधे पर ही एक से ज़्यादा प्रकार की पत्तियां आ रही हैं, एक ही से ज़्यादा कलर की पत्तियां आ रही हैं, तो उसे मल्टीपिनेट कहेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, Which one is the most mutable virus, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सबसे अधिक परिवर्तनशील विषाणु है? <coughs> विद्यार्थियों म्यूटेबल ऐसा वायरस कौन सा है जो अपना परिवर्तन बहुत फास्ट करता है, इसको पहचानने में बहुत ज़्यादा समस्या होती है, तुरंत अपना जो रूप है उसको चेंज करता रहता है। जैसे इस समय कोरोना वायरस चल रहा है तो इसकी बहुत सारे आ, आकार भी हैं, बहुत सारे इसके लक्षण भी हैं, बहुत सारे सिम्टम भी हैं। ये अपने आकार, शेप, साइज और ये अपनी प्रकृति में भी जहाँ तक है बहुत जल्दी जल्दी से क्लाइमेट के अनुसार, आदमी के इम्यूनिटी के अनुसार बहुत सारी चीज़ों के साथ एकदम से चेंजमेंट कर लेता है। तो ये भी बहुत म्यूटेबल है कोरोना वायरस। ऐसा नहीं इसमें अगर कोरोना वायरस भी लिख के आ जाता है, आपको कोई ऑप्शन ना मिले तो वो भी सही हो जाएगा। ये भी बहुत फास्ट म्यूटेबल है, परिवर्तनशील है। और यहाँ पर हमारे पास जो ऑप्शन है chicken pox virus, H I V, influenza, flu और डेंगू। तो इसमें सबसे, इनमें से जो सबसे ज़्यादा म्यूटेबल वायरस है वो है H I V. H I V virus जो है वो इनमें से सबसे ज़्यादा म्यूटेबल है। नेक्स्ट प्रश्न है, जीवाणु भोजी क्या होते हैं, यानी कि बैक्टीरियोफाग की बात कर रहा है विद्यार्थियों। What is bacteriophage? तो बैक्टीरियोफाग जो होता है बैक्टीरिया के ऊपर वायरस का प्रभाव, यानी कि बैक्टीरिया के ऊपर वायरस का प्रभाव क्या कहलाएगा? बैक्टीरियोफाग कहलाएगा। और इसमें ऑप्शन नंबर आपका देखते हैं, जीवाणु में विषाणु virus attacking bacteria, virus attacking virus, bacterium attacking virus, bacterium attacking bacterium. नहीं, ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा, वायरस अटैकिंग बैक्टीरिया। जब वायरस जो है बैक्टीरिया के ऊपर अटैक करता है तो उसी को बैक्टीरियोफाग कहते हैं। और बैक्टीरियोफाग की वजह से ही विद्यार्थियों गंगा नदी में कीड़े नहीं पड़ते हैं पानी में, क्योंकि उसमें बैक्टीरियोफाग उपस्थित रहता है, वो बैक्टीरिया को पनपने ही नहीं देता है। अगर पानी में बैक्टीरिया बनता है तो बैक्टीरियोफाग उसको खा जाता है, इसी को बैक्टीरियोफाग कहते हैं, यानी कि वायरस अटैकिंग बैक्टीरिया। नेक्स्ट प्रश्न है, the tissue bearing dead cell is, यानी कि ऐसा कौन सा <clears throat> टिश्यू है, हिंदी में लिखा हुआ है अजीवित कोशिकाधारी ऊतकों को क्या कहते हैं, यानी कि जिनमें जान नहीं है और डेड सेल हैं उन ऊतकों को क्या कहेंगे। तो ऑप्शन हमारे पास है कोलेनकाइमा, पैरेन्काइमा, जाइलम, फेलोजन। अगर हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन विद्यार्थियों स्केलेनकाइमा होता, अगर स्केलेनकाइमा ऑप्शन होता तो सबसे ज़्यादा सुइटेबल स्केलेनकाइमा था, और अगर स्केलेनकाइमा नहीं है तो हमारे पास फिर ऑप्शन नंबर सेकंड वाला जो सही होगा वो होगा कोलेनकाइमा। नेक्स्ट प्रश्न है, ऑप्शन है poured with which of the following the fresh grape shrink, यानी कि निम्नलिखित में से किसके साथ रखने पर ताजे अंगूर सिकुड़ जाते हैं। तो हॉट वाटर हो गया, कोल्ड वाटर हो गया, स्वीट सॉल्यूशन हो गया और साल्ट सॉल्यूशन हो गया। तो इसको आप लोग बताइएगा प्रश्न को कि इसका आंसर क्या होगा विद्यार्थियों, कि अंगूर जो होता है वो कब किशमिश में प-, परिवर्तित होगा, क्यों कि-, किशमिश में परिवर्तित होगा और किस सॉल्यूशन के साथ किशमिश में परिवर्तित होगा। तो आप बताइए किस सॉल्यूशन के साथ किशमिश में परिवर्तन होगा। ऑप्शन आप लोग बताएंगे, इसमें देखें हम कितने लोग इसका आंसर बताते हैं। कुछ लोग इसमें स्वीट सॉल्यूशन बता रहे हैं, कुछ लोग साल्टी सॉल्यूशन बता रहे हैं। तिरपन लोग लाइव हैं, बिल्कुल सही है, साल्टी सॉल्यूशन होगा। साल्टी सॉल्यूशन में किशमिश जो है वो क्या हो जाएगा, अंगूर जो है किशमिश हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, मेंडल के निम्न में से किस पर काम नहीं किया, यानी कि, अ, Mendel did not work on which of the following. तो देखिए विद्यार्थियों, ये प्रश्न थोड़ा जो कमीशन ने दिया है, जो BHU ने दिया है, वो थोड़ा इसमें गड़बड़ी करके दे दिया है। Mendel did not work on which of the following, plant height in a pea, मटर पौधे की लंबाई, seed colour in pea, pod number in pea, pod size in pea. देखिए पॉड शेप की बात की गई है, पॉड साइज की बात नहीं की गई है, लेकिन इसे हम सही मान लेते हैं। लेकिन इसमें जो करेक्ट आपका आंसर होगा पॉड नंबर इन पी, इसकी तो बिल्कुल भी बात नहीं की गई है। मेंडल के जो सात नियम थे वो उन्होंने पॉड नंबर के ऊपर कभी बात नहीं की। एक उन्होंने डोमिनेंट करेक्टर लिया था, एक रिसेसिव लिया था। तो अगर हम, अ, पॉड नंबर इन पी देखते हैं तो इसका रिसेसिव क्या होगा, pod number in pea recessive, इसका कोई करेक्टर हमें समझ में ही नहीं आ रहा है। ये एक, अ, क्वांटिटेटिव करेक्टर है, क्वालिटेटिव करेक्टर नहीं है। और मेंडल ने सारे क्वालिटेटिव करेक्टर विद्यार्थियों लिए थे, क्वांटिटेटिव लिया नहीं था। और इसमें ये एक क्वांटिटेटिव करेक्टर है, इसीलिए ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर आपका थर्ड सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एप्पल इज ए, अ, फ्रूट कैसा है? True fruit, vegetable, अ, पार्थेनोकार्पिक फ्रूट है और, अ, फॉल्स फ्रूट है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड सही हो जाएगा, फॉल्स फ्रूट है। नेक्स्ट प्रश्न है, Which of the following fertilizer is the only fertilizer under statutory price control? निम्नलिखित उर्वरकों में से कौन सा उर्वरक विधिक मूल्य नियंत्रण के अंतर्गत आता है? यानी कि ऐसा है विद्यार्थियों की कौन सा फर्टिलाइजर है जिसके ऊपर सरकार मूल्य नियंत्रण करती है और इसके ऊपर कानून भी बना हुआ है कि इतने से ज़्यादा इसका प्राइस नहीं होगा और सबसे ज़्यादा सरकार सब्सिडी भी इस फर्टिलाइज़र के ऊपर देती है, किसान को डायरेक्ट नहीं देती है, लेकिन जो कंपनी बनाती है फर्टिलाइज़र उसको सब्सिडी देती है जिससे कि इस खाद का मूल्य डाउन हो जाए और किसान को सस्ती खाद उपलब्ध हो सके। तो इस खाद के अंतर्गत आती है आपकी यूरिया। यूरिया में जो होता है वो स्टेशनरी प्राइस कंट्रोल होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, Which of the following is a B case of genetic engineering? निम्नलिखित में से कौन अनुवांशिक इंजीनियरिंग की विधि है? तो जेनेटिक इंजीनियरिंग की विधि में आपके पास ऑप्शन है developing green flowered plant through crossing blue and yellow flowered plants. Second option है improving a plant with the addition of use gene for fish from fish, नहीं गलत है। Improving a plant through seed irradiation with gamma rays. और लास्ट ऑप्शन है improvement of a plant through tissue culture, नहीं ये भी नहीं होगा, टिश्यू कल्चर के द्वारा भी नहीं होगा। ये इसका करेक्ट आंसर है improving a plant through seed irradiation with gamma rays, यही जेनेटिक इंजीनियरिंग है। नेक्स्ट प्रश्न है, What is BT cotton? High yielding hybrid of American cotton, disease resistant variety of cotton, insect resistant variety of cotton, drought resistant. तो विद्यार्थियों ये आपको पता होगा जो इंसेक्ट रेसिस्टेंट है, इसमें इंसेक्ट जो बीटी कॉटन है इसमें जो कॉटन में इंसेक्ट लगता है उसका क्या कर देती है ये, उसका डाइजेस्टिव सिस्टम फेल कर देता है बीटी कॉटन, जिसकी वजह से अगर यदि इंसेक्ट वो खाएगा बीटी कॉटन को तो उसका डाइजेस्टिव सिस्टम ही फेल हो जाएगा और मर जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका थर्ड सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, In which field was Nobel Prize conferred upon Norman E Borlaug? तो हमने आपको पिछली क्लास में ही विद्यार्थियों बताया था कि नॉर्मन ई बोरलॉग जो थे उनको नोबेल प्राइज मिला है, लेकिन शांति के क्षेत्र में मिला है, बल्कि वैज्ञानिक एग्रीकल्चर के थे। और क्यों मिला है? क्योंकि उन्होंने एक सेंटेंस कह दिया था कि world peace will not be and can not be built by empty stomach, यानी कि भूखे पेट विश्व में शांति स्थापित की ही नहीं जा सकती, इसलिए शांति का नोबेल प्राइज ने दे दिया गया था, पीस का हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है, जेनेटिक मॉडिफाइड ऑर्गन्स, तो ये क्या है, स्टैंड फॉर द व्हाट. अच्छा, इसका फुल फॉर्म पूछा गया है, तो आप देख लीजिए जीएमओ का हो गया genetically modified organs, option number बस फर्स्ट हो जाएगा, जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गन्स। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे कोशिका सिद्धांत, cell theory was first formulated by, तो फर्स्ट फार्मुलेटेड जो सेल थ्योरी की थी वो किसने की थी, स्लाइडेन स्वान, और इन्होंने ही की थी, स्लाइडेन एंड स्वान ने। Cell theory was proposed by Schleiden and Schwann. Next प्रश्न है, अगला प्रश्न है, तो इस सीरीज में अभी तक कितने प्रश्न हुए थे, चलिए आप देखिए, अभी, अ, कुछ टेक्निकल मिस्टेक की वजह से। अगला प्रश्न जो आपके सामने है, कोशिका सिद्धांत, ये तो हो चुका है। कोशिका सिद्धांत जो दिया था स्लाइडेन एंड स्वान ने दिया था, तो अभी आपको आगे इसकी क्लास स्टार्ट की जाएगी, तब तक हम आपको बता देते हैं। देखिए नेक्स्ट प्रश्न जो है, which of the following possesses chloroplasts, तो निम्नलिखित में से किसमें हरित लवक उपस्थित होता है? तो हरित लवक जो होता है photosynthetic bacteria, blue green algae, green plant cells और फंगल सेल्स। तो फोटोसिंथेटिक बैक्टीरिया में तो होगा नहीं, बीजीए में भी नहीं होगा और फंगल सेल्स में भी नहीं होगा, तो ये होगा ग्रीन प्लांट सेल्स में क्लोरोप्लास्ट। नेक्स्ट प्रश्न है, अगला प्रश्न जो है वो ये है, which of the two living organs symbiotically dwell together to form a lichen structure, यानी कि निम्नलिखित में से कौन से जो दो दीप जीवधारी एक साथ वास करते हुए लाइकेन नामक सहजीवी संरचना का निर्माण करते हैं। तो विद्यार्थियों लाइकेन जो है ये सहजीविता है एल्गी की और फंजी की। किसकी किसकी है? एल्गी की, शैवाल की और फंगस के एसोसिएशन को ही लाइकेन कहते हैं। किसके एसोसिएशन को? शैवाल और फंगस के एसोसिएशन को क्या कहते हैं? लाइकेन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारे देखते हैं कौन सा सही होगा। बीजी एंड वायरस बिल्कुल गलत, फंगस एंड वायरस गलत है, algae and fungus correct, third option सही है। नेक्स्ट प्रश्न है, Trypsin is trypsin is basically what? Trypsin क्या है? तो विद्यार्थियों ट्रिप्सिन एक जो है ये वैसे तो एंजाइमेटिक रूप है प्रोटीन का। ट्रिप्सिन क्या है? एज अ एंजाइमेटिक रूप है प्रोटीन का। तो ऑप्शन हमारे पास है फैटी एसिड, शुगर, ओलिगोन्यूक्लियोटाइड्स और प्रोटीन। तो प्रोटीन ऑप्शन में सही है, फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा प्रोटीन। नेक्स्ट प्रश्न है, which of the which of these is not a C four plant? निम्नलिखित में से कौन सा सी फोर पौधा नहीं? तो मैज हमारा सी फोर है, राइस नहीं है, सोरघम भी है और शुगर कैन भी है। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसमें सही हो जाएगा, ये वाला राइस। नेक्स्ट प्रश्न, which of these fix nitrogen inside leguminous plant roots? निम्नलिखित में से कौन जीवाणु दलहनी फसलों की जड़ों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण की क्रिया पूरी करता है? तो इसमें हमारे पास राइजोबियम, राइजोबियम कल्चर। नेक्स्ट अगला प्रश्न है, नेक्स्ट प्लस प्रश्न जो है, which of these is placed in the category of microbes? निम्नलिखित में से कौन जीवाणु की श्रेणी में आता है? तो ऑप्शन हमारे पास है, यानी कि जीवाणु की श्रेणी में आएगा, माइक्रोब्स की श्रेणी में आएगा। तो हाइड्रा, एजोला, सल्मोनेला और अर्थवर्म, ये विद्यार्थियों कॉमन से प्रश्न आते हैं। हमने कहा 2015 के बाद कुछ प्रश्न जो है कॉमन से आपके दिमाग को, सेंस को चेक करने के लिए भी दिए जाते हैं। तो हाइड्रा भी, हाइड्रा तो एक माइक्रोब्स है नहीं, एजोला भी नहीं माइक्रोब्स है, सल्मोनेला है और अर्थवर्म भी माइक्रोब्स नहीं है। तो क्या है? सल्मोनेला टाइफी माइक्रोब्स है। नेक्स्ट प्रश्न, where is the International Rice Research Institute? तो इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है I R R I, ये है विद्यार्थियों फिलीपींस मनीला में। तो कहाँ पर है? फिलीपींस की कैपिटल मनीला, तो फिलीपींस की कैपिटल मनीला में है, तो मनीला लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, which of the following is a vertebrate animal? निम्नलिखित में से कौन सा वर्टिब्रेट जानवर है? तो ऑप्शन हमारे पास दिए गए हैं, रीढ़धारी पशु कौन है? तो प्राउन है झींगा ऑप्शन में, स्नेक है, मॉस्क्यूटो है और ऑक्टोपस है। तो प्राउन झींगा तो है नहीं, झींगा तो नहीं है क्योंकि इंसेक्ट है। मॉस्क्यूटो, जितने भी इंसेक्ट हैं इनके रीढ़ नहीं होती है, इनमें क्या होता है? हेड, थोरैक्स और एब्डोमेन होता है, रीढ़ नहीं है। मॉस्क्यूटो में भी नहीं है और ऑक्टोपस में भी नहीं है। रीढ़ किसमें है? स्नेक में है, साधारण सी बात है। नेक्स्ट प्रश्न, Life span of blood platelets is about, तो जो ब्लड की प्लेटलेट्स हैं तो इनकी लाइफ क्या होती है, ये भी सामान्य क्वेश्चन आ गया एग्रीकल्चर से थोड़ा हटके। तो ब्लड की प्लेटलेट्स जो होती हैं वो 8 से 12 दिन की होती हैं, इनका लाइफ स्पैन होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन हमारा मिलेगा आपको 10 से 12 वाला क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, Which of the following organs prove to be most useful in genetic engineering studies? यानी कि अनुवांशिक अभियंत्रिकी शोध हेतु निम्नलिखित में से कौन सा जीव अधिकतम उपयोगी साधन सिद्ध होता है? तो विद्यार्थियों ऑप्शन हमारे पास है ब्रासिका ओलेरेशिया, बिल्कुल गलत है। ग्लाइसिन मैक्स ये भी नहीं होता है, जेडी रास्ता ये तो नीम है, ये नीम है, ये सोयाबीन है और ये ब्रेसिका सरसों कुल का है, तो ये सब नहीं होते। इसमें होता है यूज ई कोलाई, जिसको कहते हैं एस्चेरिचिया कोलाई। एस्चेरिचिया कोलाई को ही जीन गन के रूप में या बहुत सारी जीन्स को ट्रांसफ़र करने के लिए जेनेटिक इंजीनियरिंग में विद्यार्थियों यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर 4 सही हो जाएगा, ई कोलाई। <clears throat> तो आज के विद्यार्थियों ये आपको 50 प्रश्न एग्रीकल्चर के थे जो BHU में 2015 में पूछे गए थे। तो आपने एनालिसिस की <clears throat> paper की और आज का पेपर कंप्लीट हुआ। कल आपका जो BHU का एंट्रेंस एग्ज़ाम है वो है। तो विद्यार्थियों बहुत ही धैर्य के साथ, बहुत ही संयम के साथ आप पेपर को दें और उसमें जो भी प्रश्न पूछे गए हों उनको बहुत धैर्यता के साथ आप अटेम्प्ट करें। बहुत क्वेश्चन, दो चार क्वेश्चन तो आपके लॉजिक पर भी आ जाएंगे, ऐसा नहीं है कि आप सभी रटने वाले प्रश्न आ जाएं। आप अगर लॉजिक लगाएंगे, उसे समझेंगे तो आप प्रश्न को सही कर ले जाएंगे। तो पेपर में आप जाइएगा, पहले बैठिएगा, पहले अपने दिमाग को स्थिर कीजिए। अगर आपका दिमाग स्थिर है, आपकी रैंक अपने आप जो जितना आप चाहते नहीं होंगे उससे कई ज़्यादा गुना अच्छा हो जाएगा। यदि आप हड़बड़ाहट में रहेंगे, दिमाग को अस्थिर रखेंगे, तो पेपर आपका 101% गलत ही हो जाएगा। तो जाइए इत्मीनान से पेपर में जो है आप स्थिरता बनाए रखिए और धैर्य के साथ कीजिए, आपका पेपर अच्छा होगा। और <clears throat> इसी के साथ आज के पेपर को देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।